हेलो दोस्तों आईए आज इस वीडियो में समझ लेते हैं स्टॉक शब्द का हिंदी और इंग्लिश में में मीनिंग विद एक्जाम्पल स्टॉक स्टॉक का इंग्लिश में मीनिंग होता है मतलब ऐसा कोई समान और चीजें जो किसी बिल्डिंग में या घर में रखी होई है बिजनेस परपसे या विएर हाउस में रखी होई है और वो सेल या डिस्ट्रिबूशन के लिए अविलबल है उसे बुलते हैं स्टॉक जैसे किसी समान का स्टॉक या गोदाम में कोई स्टॉक रखा हुआ है उसे स्टॉक और स्टॉक के साथ मार्केट अगर जुड़ जाता है स्टॉक मार्केट तो उसका मीनिंग हो जाता है शेर बाजार तो स्टॉक का हिंदी होता है भंडार, सामान, सामगरी, कोठार या गोदाम चलिए इसको example से समझते हैं She invested in the stock market उसने share बाजार में निवेश किया invested का मतलब है निवेश किया और stock market का यहां पर मतलब है share बाजार तो इस वीडियो में नए इस वीडियो को लाइक करें चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें